आज मैंने alloo vada बनाया है। ये देखिए गर्मा गर्म आलू वड़े बने हैं। बहुत अच्छे टेस्टी बनते हैं ये। इनके लिए हम आलू लेंगे उबले हुए, उनको मैश कर लेंगे। आलू मैंने पाँच से छः लिए हैं। इसमें कोई एग्जैक्ट क्वांटिटी नहीं है इंग्रेडिएंट्स की। आपने जितने बनाने हैं वड़े उस हिसाब से बना सकते हैं। अब हम इसमें मटर डाल देंगे, प्याज डालेंगे। जो चीज़ आपको नहीं पसंद आप वो स्किप कर सकते हैं। अदरक डाल देंगे, हरी मिर्च, हरा धनिया, गरम मसाला पाउडर, धनिया पाउडर, अनारदाना पाउडर आधा चम्मच, नमक स्वाद अनुसार। सभी इंग्रेडिएंट्स को हम मिक्स कर देंगे। आलू को हम तैयार कर लेंगे, मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। आलू मिक्स करने के बाद अब हम बेसन लेंगे। चार से पाँच चम्मच मैंने बेसन लिया है। नमक स्वाद अनुसार डाल देंगे इसमें। धनिया पाउडर आधा चम्मच, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, रंग देने के लिए कश्मीरी लाल मिर्च और तीखापन देने के लिए लाल मिर्च इसमें डाल देंगे। अब दो चम्मच इसमें मैंने तेल डाला है इसे क्रिस्पी बनाने के लिए। अब पानी डालकर हम एक घोल तैयार कर लेंगे। ये घोल ना ज़्यादा थिक होना चाहिए और ना ज़्यादा पतला। घोल ज़्यादा थिक होगा तो हमारे जो आलू के वड़े हम इसमें डिप करेंगे वो टूट जाएंगे और बन नहीं पाएंगे। और अगर ज़्यादा पतला होगा तो उनमें बेसन की कोटिंग नहीं आएगी। इसलिए ना ज़्यादा पतला बनाएंगे ना ज़्यादा गाढ़ा। ऐसी कंसिस्टेंसी हमें चाहिए बेसन की। अब आलू लेंगे हम, उसके हम बॉल बना लेंगे। ऐसे पेड़े की तरह दबाकर इनके बॉल बना लेंगे। आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, बड़ा छोटा साइज़ कर सकते हैं इसका। मैंने थोड़े बड़े साइज़ के लिए हैं, आप छोटे भी बना सकते हैं। अब हम तेल को हमने गरम कर लिया है। अब हम बेसन में इन बॉल्स को ऐसे डिप करके फ्राई करते जाएंगे। हमने इनको तेज़ आंच पर पकाना है। तेल हमारा गरम है। पहले हम इनको थोड़ा सा पकाने के बाद निकाल लेंगे और फिर से हम इनको फ्राई करेंगे, जिससे इनमें क्रिस्पीनेस आ जाएगी। मैंने सारे वड़े इसमें डाल दिए हैं। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो थोड़े-थोड़े करके डालिए ताकि कढ़ाई में स्पेस रहे। ये देखिए, इनको हम दोनों तरफ से पलट लेंगे, पका लेंगे। थोड़ा सा पकाने के बाद हमने इनको निकाल लेना है।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये देखिए मैंने वड़े जो हैं इनको निकाल लिए हैं। ये देखिए अभी थोड़े थोड़े कच्चे हैं, इनमें वो कलर नहीं आया है जो हमें चाहिए। अब हम एक मैशर की मदद से ऐसे हल्के हाथ से इनको दबा देंगे। आप कौली से, गिलास से या हाथ से भी इनको दबा सकते हैं, लेकिन आराम से हल्के हाथ से इनको दबाना है। ये देखिए थोड़े थोड़े आलू इसके बाहर की तरफ निकल आएंगे। ऐसे जब हम इनको गरम तेल में फिर से फ्राई करेंगे तो आलू जो है वो क्रिस्पी हो जाएंगे। लेकिन बहुत ज़्यादा आप दबाइएगा मत, वरना ये टूट जाएंगे। अब इनको हम फ्राई कर लेंगे दोबारा। गरम तेल है हमारा। इनको इसमें डालने के बाद हमने बिल्कुल भी इनको हिलाना नहीं है। एक आधे मिनट के लिए इनको फ्राई करने के बाद हम इनको निकाल लेंगे। ये देखिए इनमें बबल्स बन रहे हैं क्योंकि तेल हमारा काफ़ी गर्म है। अब मैं इनको निकाल लूँगी। एक आधा मिनट हो चुका है। ये देखिए कितने अच्छे हमारे वड़े बने हैं, कितना अच्छा कलर आया है इस इनमें। अब हम इनको निकाल लेंगे। आप इनको ब्रेड के साथ, रोटी के साथ या Snacks के तौर पर खा सकते हैं। देखिए गर्मा गर्म वड़ा बना है हमारा आलू वाला। इनको ज़रूर बनाइएगा। Thanks for watching my video. Please like and share my video and subscribe my channel. Thank you.